क्या राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार ली है? क्या सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी की तरह Lalu Yadav ने भी गलती कर दी है? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. इन दिनों मोदी का परिवार काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में है और ये ट्रेंड में आने की बड़ी वजह खुद राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव है। लालू प्रसाद यादव ने मंच से मोदी के परिवार पर सवाल किया तो पूरा देश, यहाँ कहा जाए पूरी बीजेपी मोदी का परिवार बनता हुआ नजर आ रहा है। पीएम नरेंद्र मोदी पर आरजेडी लालू प्रसाद यादव के 3 मार्च को अपनी पार्टी की रैली में व्यक्तिगत हमला किया। कहा कि मोदी अपनी मां के निधन पर मुंडन नहीं करवाएं, वे हिंदू नहीं हैं। दूसरी टिप्पणी उन्होंने नरेंद्र मोदी की कोई संतान नहीं है, परिवारवाद पार्टी का आरोप आरजेडी पर लगाते रहते हैं। नरेंद्र मोदी के खिलाफ इस तरह के बयान कोई पहली घटना नहीं है। देश से आज़ादी के बाद लंबे समय तक शासन करने वाले congress के नेता नरेंद्र मोदी के बारे में ऐसी ऐसी टिप्पणियां करते हैं जिसका खामियाजा भी उन्हें भोगना पड़ा है। गुजरात दंगों के संदर्भ में congress के तत्कालीन अध्यक्ष सोनिया गांधी नरेंद्र मोदी के बारे में कहा था कि वे मौत के सौदागर हैं। राहुल गांधी कैम्ब्रिज में भाषा कराए मोदी को देश को बर्बाद कर रहे हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया मैच के दौरान भारत की हार पर राहुल गांधी ने पनौती शब्द का इस्तेमाल किया। 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान मोदी पर की गई टिप्पणी, इन सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों है? Lalu Yadav के इस बयान पर भाजपा के नेता ने कहा है कि मोदी है तो मुमकिन है। हालांकि बाद में ऊपरी अदालत ने राहुल गांधी को राहत दी। उसके बाद आपको बता दें कि भाजपा विरोधी दल के नेताओं के मोदी को लेकर दिए गए बयान सिर पर ही उल्टे असर डालते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार 55 सालों तक देश में राज करने वाली congress की आज जो दुर्गति है उसके पीछे सबसे बड़ा कारण नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके बयान ज्यादा जिम्मेदार है। मोदी उनके बयानों में अपने पक्ष में मोड़ लेते हैं। चौकीदार चोर वाला राहुल का बयान मोदी ने ऐसा पलटा कि उनके समर्थकों में अपने को चौकीदार का अभियान तक छेड़ दिया। तो आप देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परिवारवाद बयान को लेकर बिहार नहीं बल्कि पूरे देश में एक अलग तरह की राजनीति देखने को मिल रही है। एक ऐसी राजनीति जो देखा जा रहा है 2024 चुनाव को जोड़कर। नरेंद्र मोदी ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के परिवार वालों पर शनिवार को आकर हमला किया था बिहार में। उन्होंने Lalu Yadav के परिवार को लेकर जब बयान दिया तो Lalu Yadav ने भी इस बयान पर पलटवार करते हुए उनसे सवाल कर दिया कि आखिर आपका परिवार है कौन, आपके कोई संतान नहीं, आप परिवारवाद की बातें कैसे करते हैं। अब इसको लेकर बीजेपी के तमाम नेता मोदी के परिवार बता रहे हैं, लेकिन इस पर भी लालू की बेटी रोहिणी ने कह दिया कि परिवार से बोल देने से नहीं होता, जन्म प्रमाण पत्र पर बाप की जगह अपना नाम लिखवा कर दिखाइए। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।